बासकार दोस्तों, होमियो टॉक्स डॉक्टर अन्बोल में आपका स्वागत है, आज हम बात करेंगे यूरिनेरी ट्रेक्ट इंफेक्शन के बारे में जो जलन होता है पिसाब के बगत, उसके निराकरन के बारे में और होमिपेथी में वो कौन सा एक दवा है जो आपके पाकुनील सीरफ, पाकुनील एक ऐसा सीरफ है जो कि आपके यूटी आई प्रावलम को पुर्ण रूप से ठीक कर देता है, इस दवा को आप अच्छी तरक से देख लें, या आपके पिसाब में जो जलन होता है, हमारे पिसाब का जब पी एच बढ़ जाता है, जब वो एस इस दीक हो जाता है, तो वहाँ पर ये बहुत अच्छा लाब करता है, इसमें खास करके जो दवाईयां दी गई हैं, वो है दोस्तो बरबरिस भलगरिस क्यू, कैंथरिस 3X, एसिडम औकजालिकम 3X, ओसिमम कैनम Q, कैलकेरिया रिनैलिस 3X, सार्सा परिला Q में, प्रेरा ब्र और खास करके इस दवा की जो खासियत है, वह यह है कि यह आपको एक जगा कई दवाओं का कंपोजिशन है, जो कि हमारे रिनल सिस्टम पर हमारे किडिनी पर अच्छे से काम करते हुए, हमारे यूरिनरी ट्रेक्ट इंफेक्शन को पूरण रूप से ठीक करने में एक सक्छ सम दवा है, यह दवा खास तौर पर यह highly specialized function of maintaining a homeostatic balance of body fluids, body fluids को बहुत ही अच्छे तरक से यह maintain करता है, balance करता है, और इसलिए रिनल प्रॉब्लम्स में भी इस दवा को लिया जा सकता है, जहां पर आपको यूटियाई हो, जहां पर आपको सिस्ट हो जाते हैं, टीमर्स हो ज किडिनी में जो पत्री हो जाती है, उसमें भी आप इस दवा को लेंगे, तो यह आपको बहुत अच्छे से लाब करता है, दोस्तों इस दवा को किस-किस लक्षनों में आप ले सकते हैं, वहां पर किस तरह के symptoms होंगे, इसके बारे में अगर हम चर्चा करें, तो आप इसको lower back pain और flanks में, जहां पर UTI infection associated एक लक्षन होना चाहिए, और इस तरह का लक्षन अगर आपको हो, कि आपको back act हो, तो वहां पर इसे आप ले सकते हैं, fever with chills and body act, बुखार के साथ-साथ बदन में दर्द रहे, आपको बहुत ठंड लगे, वहां पर आप इसे ले सकते हैं, या vomiting में भी ले सकते हैं, और burning and pain दर्द के साथ-साथ जलन के साथ आपको जब पिसाब होता है, उसमें ले सकते हैं, बलड जब आपके urine में दब आप आकुनील को प्रियोग कर सकते हैं, और retention of urine में भी आप इसका प्रियोग कर सकते हैं, जहां पर आपके urinary bladder में पिसाब रह जा और आप जब ultrasound कराते हैं, तो जो residual volume होता है दोस्तों, जो urinary bladder में पिसाब रह जाते हैं, जिसे हम लोग retention of urine कहते हैं, उसमें भी आप इस दबा का प्रियोग करते हैं, यह एक बहुत ही अच्छी दबा है, जिसका आपको आप देखेंगे कि जिनके सरीर में retention of urine होता है, या फ यह बहुत अच्छा लाब करता है, आँखों के पास देखेंगे आप फैला बन जाता है, ओडिमा हो जाता है, वहाँ पर भी यह दबा बहुत अच्छा लाब करता है, जबकि पूरे सरीर में आपको सूजन देखने को मिलता है, वहाँ पर भी जो retention of fluids होते हैं बोडी में, व बहुत अच्छा काम करता है, और यह दबा खास करके bladder region में जो दर्द होते हैं, उसमें भी बहुत यह दबा है, एक ऐसी दबा जो पिसाब के जलन को जड़ से ठीक करने में बहुत अच्छा काम करता है, जहां पर पिसाब करने में खुठन हो और बराबर पिसाब जाने की ज जो बार-बार पिसाब जाना पड़ता है और आपको यूरेथरा में पैन रहता है, वहां पर अच्छी दबा है, किडनी स्टोन के लिए भी बहुत ही खास दबा है, जहां पर ऑगजलेट्स का फोर्मेशन हो जाता है, ऑगजलेट्स स्टोन अगर किडनी में हो तो उसमें अ जैली कम एक बहुत ही खास दवा होती है और सिमम कैनम है जो कि बहुत ही अच्छी दवा है ठीक यूरीन के लिए टर्बी यूरीन के लिए जहां पर यूरेटर्स में दर्द रहते हैं उसमें और आपके पिसाब में खून आता है वहाँ पर भी ये दवा बहुत अच्छा वेटिंग का जो इन रिसिस का केसिस होता है वहां भी यह बहुत अच्छा लाब करता है उसमें पिसाब में अगर खून आवे जलन हो तो भी यह दवा बहुत अच्छा लाब करता है इसलिए या एक बहुत ही खास दवा है इस दवा का जो लक्षन है सारसा परिला का इसमें पिसाब बुंद बुंद आएगा और दोस्तों इसमें आप देखेंगे कि पिसाब के अंत में आपको बहुत तिवर दर्द होता है वहाँ पर इस दवा को बहुत ही लाबकारी माना गय इसमें प्रेरा बिरहभा है जो की बहुत ही खास दवा है उरेथ्राइटीस का और प्रोस्टेटिक ट्रॉबल्स में जहां पर प्रोस्टेट बढ़े हुए रहते हैं प्रोस्टेटो मेगली का केसिस जो होता है वहां पर ये दवा प्रेरा बिरहभा बहुत अच्छा लाब करत और बराबर आपको पिसाब जाने की एक्छा होती है पिसाब बहुत थोड़ा होता है और नेफ्राइटिस जैसे जहां पर हमारे किड़नी में सूजन आ जाता है रीनल कॉलिक में जहां पर किड़नी में आपको दर्द बना रहता है वहां पर सेनेसियो औरस एक बहुत ही खास एक ऐसी आउसदी जो आपके संपुर्ण UTI प्रॉबलम को किडिनी रिलेटेड डीजीज को ठीक कर देता है और बहुत ही खास दवा हो जाता है या आए जान लेते हैं इसके डोज के बारे में आपको इस दवा को 1 TSF एक चमच जो है बड़ा चमच से आपको इस दवा को तीन बार लेना चाहिए चार चमच सुसुम पानी में मिला करके सुबह दोपर साम तीन बार खाना खाने के आधा घंटा के बाद तो आपको इससे बहुत ज्यादा लाब होता है जिनमें अत्यधीक बार बार बलाड आ रहे हैं बहुत ज्यादा परनी मिक्चुरेशन हो रहा है व 115 ml की यह दवा है 115 ml की दवा की कीमत 110 रुपिय है 110 रुपिज तो आप इसका लाब उठा सकते हैं और UTI प्रोग्लम को अलविदा कह सकते हैं आज के लिए इतना है प्लीज लाइक एंड शेर माई वीडियो और आप सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि इसी तरह के अप